नमस्कार दोस्तों, CRESCENT EDUCATION CLASSES में आप सभी का स्वागत है। कैसे हैं आप सभी लोग? आशा करते हैं आप सभी लोग स्वस्थ होंगे और सुरक्षित होंगे। विगत कुछ दिनों में उत्तराखंड में भारी बारिश के चलते काफ़ी लैंडस्लाइड हुआ और काफ़ी जान माल को नुकसान पहुंचा है, तो आशा करते हैं आप सभी लोग सुरक्षित होंगे। और इसी कारण से दोस्तों हमारी वीडियोस भी काफ़ी लेट हो गई और काफ़ी दिनों बाद आज पब्लिश हो रही है। जाने से पहले मैंने आपको आखिरी वीडियो में बताया था कि मैं कुछ दिनों के लिए आउटसाइड जा रहा हूँ और मैं वीडियो को कुछ स-, दिनों के बाद अपलोड करूंगा, लेकिन ये बारिश के चलते मैं अपने मूल स्थान जहां पर मैं कार्य करता हूं, जहां पर मैं वीडियो बनाता हूं, मैं वहां पर लौट नहीं पाया और जिस कारण से वीडियो थोड़ा डिले हो गई। लेकिन दोस्तों आज से हम शुरू कर रहे हैं मध्यकालीन भारतीय इतिहास। और आप जैसा कि जानते होंगे 31 अक्टूबर को कनिष्ठ सहायक का पेपर है 746 पदों पे। इसके अलावा लोअर पीसीएस की डेट भी आपको पता होनी चाहिए, 12 दिसंबर को आपका लोअर पीसीएस का पेपर है। इसके अलावा वन क्षेत्राधिकारी यानी कि रेंजर परीक्षा की डेट भी uksssc के द्वारा घोषित कर दी गई है। 28 नवंबर को uksssc का रेंजर परीक्षा का पेपर भी होगा। तो इन तीन महत्वपूर्ण एग्जाम को ध्यान में रखते हुए हम एक स्मार्ट सीरीज शुरू कर रहे हैं। अभी हम भारतीय इतिहास में, मध्यकालीन भारतीय इतिहास में भारत पर मुस्लिम आक्रमण पर 25 टॉप एमसीक्यू करने वाले हैं। भाग 1 आज रिलीज हो रहा है। अगर आपको हमारा कार्य पसंद आता है तो इसको प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और लाइक ज़रूर करें वीडियो को। इससे हमें भी मोटिवेशन मिलता है कि आपके लिए और भी अच्छे हम वीडियोस प्रोवाइड करते रहें। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो आज का पहला प्रश्न है, पैगंबर हजरत मोहम्मद का जन्म हुआ था। दोस्तों हमारी यही कोशिश रहती है कि आपको बेस्ट से बेस्ट एमसीक्यू बताए जाएं और उसके आधार पर आपको टॉपिक भी बता दिया जाए। एमसीक्यू पढ़ाते पढ़ाते आपके टॉपिक में समझ को भी विकसित किया जाए, इससे आपको डबल फायदा हो जाता है। एक तो इंपॉर्टेंट एमसीक्यू भी करने को मिल जाते हैं, इसके अलावा टॉपिक भी आपको समझ में आ जाता है। तो पैगंबर हजरत मोहम्मद का जन्म कब हुआ था ये आपको बताना है। 570 में, 622 में, 642, 670 में। काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न है, कई बार आ चुका है। इसका राइट आंसर है 570 ईस्वी में पैगंबर हजरत मोहम्मद का जन्म हुआ था। कौन है ये? ये हजरत मोहम्मद कौन है दोस्तों? ये इस्लाम धर्म के प्रवर्तक हैं। इस्लाम धर्म के प्रवर्तक कौन है? हजरत मोहम्मद, ठीक है। इनका जन्म हुआ था 570 ईस्वी में, ठीक है। और कहाँ पर हुआ था? ये हुआ था मक्का में, ठीक है। मक्का, मक्का कहाँ पर है दोस्तों? ये है सऊदी अरब में, ठीक है। सऊदी अरब में मक्का अवस्थित है और ये जो स्थल है मक्का, मुस्लिम अनुयायियों का तीर्थ स्थल है, पवित्र तीर्थ स्थल मक्का को माना जाता है। 632 ईस्वी में इनकी मृत्यु हो गई थी, ठीक है। इतने पॉइंट्स आपको याद रखने हैं, इससे रिलेटेड कई सारे प्रश्न बन जाते हैं। अगले प्रश्न पे चलते हैं। अगला प्रश्न देखिए, मक्का कहाँ है? मैंने अभी आपको बताया मक्का कहाँ पर है दोस्तों अवस्थित, ये है सऊदी अरब में अवस्थित है। पैगंबर हजरत मोहम्मद का यहाँ पर जन्म हुआ था 570 ईस्वी में। इस्लाम धर्म के प्रवर्तक हैं, याद करना है, बहुत याद करने की चीज है।
अगला प्रश्न देखिए, हिंद की जनता के संदर्भ में हिंदू शब्द का प्रथम बार प्रयोग किया था। किसने प्रथम बार हिंदू शब्द का प्रयोग किया हिंद यानी कि भारत की जनता के संदर्भ में? काफी अच्छा प्रश्न है, कई बार आ चुका है, लेकिन मैंने कोशिश करी है कि मैं आपको एक ही प्रश्न बताऊं और बाकी सारे प्रश्न इससे अपने आप ही बन जाएंगे। यूनानियों ने, रोमवासियों ने, चीनियों ने या फिर अरबों ने? तो इसका राइट आंसर है अरबों ने। ठीक है, जो अरब थे इन्होंने ही हिंदू शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग किया था। ठीक है, अब कुछ चीजें और, जैसे कि हमारे देश का नाम भारत किसके नाम पर पड़ा, ये भी आपको पता होना चाहिए। भाई जो दुष्यंत के पुत्र थे भरत, उन्हीं के नाम पर हमारे देश का नाम भारत पड़ा। ठीक है, जबकि ईरानी, ईरानियों की हम बात करते हैं, ईरानियों ने इस देश को क्या बोला था? हिंदुस्तान। ठीक है, ईरानियों के द्वारा इस देश को बोला गया था हिंदुस्तान। ठीक है, जबकि यूनानियों ने इसको क्या बोला? इंडिया। तो ऐसे करके प्रश्न कई सारे बन सकते हैं। तो हिंदू किसने बोला, मतलब जो हिंदू शब्द का प्रथम प्रयोग किया वो किसने किया? अरबों ने किया। ठीक है, और इंडिया शब्द का प्रयोग यूनानियों ने। ठीक है, इसी तरह से हिंदुस्तान किसके द्वारा आया? ईरानियों के द्वारा आया। तो ऐसे प्रश्न बन जाते हैं कई बार अलग-अलग स्टाइल में, ये आपको आने चाहिए। हमारी कोशिश यही रहती है कि आपको स्मार्टली कई चीज़ें बताई जाए। स्मार्ट स्टडी बहुत इंपॉर्टेंट है इस वक्त पे। एग्जाम को बहुत कम समय है, लेकिन ऐसे अगर आप स्मार्ट स्टडी करेंगे तो आपको कई सारे प्रश्न बन जाएंगे और उनके आने की संभावनाएं भी रहती हैं और आ ही जाते हैं वो अगर आप अच्छे से स्टडी करें तो। अगला प्रश्न बड़ा इंपॉर्टेंट, भारत पर पहला मुस्लिम आक्रमण किस वर्ष हुआ? अब देखिए इसमें वैसे डिबेट है, लेकिन फिर भी मैं आपको बता दूं दो डेट हैं, 711 और 712। ठीक है, 711 712 एक साथ नहीं आएगी, लेकिन दोनों में से एक आएगी। तो इसका राइट आंसर क्या है? 711 ईस्वी। ठीक है, अलग-अलग लेखकों ने इसमें मतभेद किया है, किसने बोला है 711 ईस्वी में, किसने बोला है 712 ईस्वी में। ठीक है, लेकिन मैं आपको बता दूं अभी जहाँ ऑप्शन है, ऑप्शन के अकॉर्डिंग क्या है, 711 ईस्वी में है। भारत पर पहला मुस्लिम आक्रमण 711 ईस्वी में हुआ था। अरब आक्रमणकारी थे मोहम्मद बिन कासिम, इनका नाम आप लिख लीजिए, चाहे तो नोट डाउन कर लो, मोहम्मद बिन कासिम। इनके नेतृत्व में भारत में पहला मुस्लिम आक्रमण हुआ था। ठीक है, हालांकि इससे पहले भी कुछ अभियान दल भेजे जाने की बात कही जाती है, लेकिन उसके बारे में अभी भी मतभेद हैं। तो पहला मुस्लिम आक्रमण क्या हुआ था भारत में? ये हुआ था 711 ईस्वी में मोहम्मद बिन कासिम के द्वारा। ठीक है, इसके अलावा एक और इंपॉर्टेंट चीज़ है जिसको आप याद रखेंगे। देखिए फारसी ग्रंथ है, मैं यहाँ पर लिख रहा हूँ फारसी ग्रंथ, ये है चचनामा। ठीक है, इसको भी आप याद रखेंगे, चचनामा। चचनामा में ही अरबों द्वारा सिंध विजय की जानकारी मिलती है, मतलब ये इस चीज का उल्लेख हमें चचनामा से मिलता है। ठीक है, चचनामा एक ग्रंथ है, कैसा ग्रंथ है? फारसी ग्रंथ है, और इसमें ही जो अरब हैं, जो अरब कौन था? ये है मोहम्मद बिन कासिम। मोहम्मद बिन कासिम के द्वारा यहाँ भारत में यहाँ आक्रमण किया गया था और विजय यानी सिंध विजय की जानकारी मिलती है। तो ये प्रश्न भी कई बार आ जाता है कि किस ग्रंथ में अरबों द्वारा सिंध विजय की जानकारी मिलती है, कौन सा ग्रंथ है? फारसी ग्रंथ चचनामा।
अगला प्रश्न देखिए, भारत में प्रथम मुस्लिम आक्रमणकारी था, जैसे कि अभी हम आपको बता चुके हैं, कौन है? मोहम्मद बिन कासिम। अगला प्रश्न देखिए, मोहम्मद बिन कासिम था, क्या था वो? अभी मैंने आपको बताया कैसा था वो, अरब आक्रमणकारी था, तो अरबी था वो। अगला प्रश्न देखिए, इनमें से कौन गजनी राजवंश का संस्थापक था? गजनी राजवंश का संस्थापक कौन था? अल्पतगीन, महमूद, सुबुक्तगीन या फिर इस्माइल? तो इसका राइट आंसर है अल्पतगीन। ठीक है, जो गजनी वंश है इसका संस्थापक दोस्तों अल्पतगीन था। इसका एक और नाम है, ये है यामिनी वंश। ठीक है, यामिनी वंश, यामिनी वंश से भी इसको बोला जाता है। ठीक है, अल्पतगीन ही थे जिन्होंने गजनी को अपनी राजधानी बनाया था। ठीक है, इसके बाद हुआ क्या था कि नौ सौ अट्ठानवे में महमूद गजनवी, आपने इनका नाम सुना होगा, महमूद गजनी या गजनवी, ठीक है, महमूद गजनी को इसका शासक बनाया गया और यही महमूद था जिसने भारत में सत्रह बार आक्रमण किया था। ठीक है, और भीमदेव प्रथम थे उस समय, भीमदेव प्रथम, भीमदेव प्रथम के टाइम पर महमूद गजनवी ने सोमनाथ मंदिर को लूटा था। ठीक है, ये भी काफ़ी अच्छा प्रश्न बनता है। तो यही महमूद गजनी थे जिन्होंने भीम प्रथम, भीमदेव प्रथम के समय पर सोमनाथ में आक्रमण, सोमनाथ के मंदिर को लूटा था। भारत में सत्रह बार इन, इनके द्वारा आक्रमण किया गया था। ठीक है, और उस समय का जो इनका उद्देश्य था वो क्या था? वो था भाई लूटपाट करना। उस समय पे स्थायी मुस्लिम शासन की व्यवस्था स्थापना नहीं करना चाहते थे, वो क्या करना चाहते थे, भारत में सिर्फ लूटपाट करना चाहते थे। ठीक है, तो उस समय पर जो भीमदेव ये लोग क्या थे, चंदेल शासक हुआ करते थे। ठीक है, तो ऐसे करके आप इन चीज़ों को याद कर सकते हैं, इससे काफ़ी सारे प्रश्न आपके बन सकते हैं। तो गजनी राजवंश का संस्थापक था अल्पतगीन। अगला प्रश्न देखिए, निम्न में से कौन चंदेल शासक महमूद गजनवी से पराजित नहीं हुआ था? देखिए ये भी काफ़ी इंटरेस्टिंग सा प्रश्न है। जब महमूद गजनवी ने दोस्तों चंदेलों पर प्रथम बार आक्रमण किया था, उस समय पर जो सर्वाधिक शक्तिशाली शासक था वो था विद्याधर, वो चंदेल शासक था। ठीक है, इसके बाद फिर भीमदेव आए, तो भीमदेव प्रथम के टाइम पे तो उसने क्या किया, सत्रह बार आक्रमण किया था और सोमनाथ के मंदिर को लूटा था। लेकिन जब प्रथम आक्रमण की बात होती है तो वो एक हज़ार उन्नीस बीस के टाइम पर इसने आक्रमण किया था, तो उस समय पर विद्याधर चंदेल शासक हुआ करता था। ठीक है, ये उस वंश का सबसे शक्तिशाली शासक था और ये अकेला हिंदू शासक था जिसने मुसलमानों का सफलतापूर्वक प्रतिरोध किया था। तो विद्याधर के टाइम पर महमूद गजनवी आ, मतलब ये महमूद गजनवी से पराजित नहीं हुआ था। काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न है, इसको आप याद रखेंगे, विद्याधर।
अगला प्रश्न देखिए, महमूद गजनवी का दरबारी इतिहासकार कौन था? ये प्रश्न भी कई बार आ चुका है। देखिए, महमूद गजनवी का दरबारी इतिहासकार कौन था? हसन निजामी, उतबी, फिरदौसी, चंद्रबरदई। तो इसका राइट आंसर है उतबी। उतबी इसका दरबारी इतिहासकार था, ठीक है। महमूद गजनवी काफ़ी एजुकेटेड था, ठीक है, ये आपको याद रखना है, और विद्वानों और कलाकारों का हमेशा सम्मान करता था वो, ठीक है। तो उस समय के जो विद्वान थे उसने सारे के सारे गजनी में एकत्र किए थे, उस समय के जो महान विद्वान थे। तो उसमें जो दरबारी इतिहासकार था वो उतबी था, और इसका जो ग्रंथ है इसको भी आप याद करेंगे, ये है किताब उल यामिनी, किताब उल यामिनी, ठीक है, किताब उल यामिनी, ठीक है। इसके अलावा तारीख ए यामिनी, ठीक, तारीख ए यामिनी, ये दो इनके इंपॉर्टेंट ग्रंथ हैं उतबी के, जो कि महमूद गजनवी के समय के हैं, ठीक है। अगला प्रश्न, शाहनामा का लेखक कौन था? शाहनामा का लेखक आप सभी को पता होगा कौन था इसका लेखक, फिरदौसी, ठीक है। अब ये रिलेटेड है फिर से प्रश्न महमूद गजनवी से, क्योंकि जो शाहनामा है दोस्तों ये फिरदौ मतलब सॉरी जो फिरदौसी है दोस्तों इसके द्वारा शाहनामा लिखी गई थी, ठीक है। और ये ही महमूद गजनवी के दरबार का प्रसिद्ध विद्वान कवि था, ठीक है। जैसे कि इतिहासकार कौन था, उतबी, ऐसी इसके अलावा कौन था, फिरदौसी। फिरदौसी कौन था, दरबारी कवि था, ठीक है। इसको पूर्व का होमर, देखिए ये भी पूछा गया है प्रश्न, पूर्व का होमर या पूर्व के होमर, इसकी उपाधि इसको दी गई है, ठीक है। इसके अलावा आ, भी कुछ चीज़ें हैं जो आप याद कर सकते हैं, ठीक है, लेकिन मेरे हिसाब से इतना काफ़ी है। महमूद गजनवी के टाइम पर जो थे वो फिरदौसी थे, ठीक है, और फिरदौसी ने ही क्या की थी, शाहनामा की रचना की थी, ठीक है। इतना मेरे हिसाब से इनफ है। अगला प्रश्न देखिए, पुराणों का अध्ययन करने वाला प्रथम मुसलमान था। ये प्रश्न भी बड़ा अच्छा प्रश्न है और कई बार ये रिपीट हो चुका है अलग-अलग स्टाइल में। पुराणों का अध्ययन करने वाला प्रथम मुसलमान कौन हो सकता है? अबुल फजल, अब्दुल कादिर बदायूनी, अल बरूनी या फिर दारा शिकोह। तो इसका राइट आंसर है अल बरूनी। अल बरूनी कौन है? ये भी महमूद गजनी के, महमूद गजनवी के टाइम का प्रसिद्ध इतिहासकार है, ठीक है। और ये भारत आया था महमूद गजनवी के संग, ठीक है, ग्यारहवीं सदी में, ग्यारहवीं सदी में महमूद गजनवी, महमूद गजनी, गजनवी के संग जो अल बरूनी है ये भारत में आया था। इसकी किताब का नाम है किताब उल हिंद, बहुत इंपॉर्टेंट, किताब उल हिंद, ठीक है। किताब उल हिंद से हमें उस समय के भारत के बारे में जानकारी मिलती है, उसकी सामाजिक और सांस्कृतिक स्थिति थी कैसी थी उसके बारे में जानकारी मिलती है। पुराणों का अध्ययन करने वाला पहला मुसलमान था, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक। और इसके अलावा भी कुछ चीज़ें आपको ध्यान में रखनी है कि ये केवल इतिहासकार नहीं था, ठीक है, इसको खगोल विज्ञान का भी ज्ञान था, भूगोल आती थी, गणित का भी, गणित का भी इसको ज्ञान था, औषधि विज्ञान हो, ठीक है, मतलब इसको ऑलराउंडर टाइप का था, इसको काफ़ी चीज़ों के बारे में नॉलेज थी, ठीक है। तो ये भी आप याद करेंगे अल बरूनी, अल बरूनी महमूद गजनवी के संग भारत आया था। अगला प्रश्न देखिए, महमूद गजनी के संग भारत आने वाला प्रसिद्ध इतिहासकार कौन था? तो देखिए उत्तराखंड पीसीएस में आ चुका है ये प्रश्न 2010 में, और इसका राइट आंसर है अल बरूनी। जैसे कि मैंने आपको बताया अल बरूनी की किताब है किताब उल हिंद। नेक्स्ट प्रश्न देखिए, अलबरूनी भारत में आया था, कब आया था? अभी मैंने आपको बताया ग्यारहवीं शताब्दी में दोस्तों ये भारत आया था महमूद गजनवी के संग, ठीक है। ये प्रश्न अलग अलग स्टाइल में आता रहता है। महमूद गजनी के संग भारत में आने वाला प्रथम मुस्लिम विद्वान कौन था, अलबरूनी भारत में कब आया, ऐसे तरह से कई सारे प्रश्न ये आते रहते हैं। बार बार इनको आ, मतलब अगर आप पढ़ते रहेंगे तो आपको इजीली याद हो जाएंगे। अगला प्रश्न देखिए, निम्नलिखित कथनों में से कौन सा अलबरूनी के संबंध में सही नहीं है? आपको बताना है कि कौन सा सही नहीं है। वह एक धर्मनिरपेक्ष लेखक था, उसका ग्रंथ उस समय के जीवंत भारत से प्रभावित था, वह संस्कृत का विद्वान था, वह त्रिकोणमिति का विशेषज्ञ था। काफी अच्छा प्रश्न है। तो देखिए इसका राइट आंसर क्या है, इसका राइट आंसर मैं बता दूं आपको कि वह एक धर्मनिरपेक्ष लेखक था, ठीक है। धर्मनिरपेक्ष लेखक लेखक नहीं था, वो आपका मुस्लिम से रिलेटेड है, ठीक है, तो वो धर्मनिरपेक्ष लेखक तो नहीं था, ठीक है। तो इसका जो बाकी राइट आंसर क्या होना चाहिए, ए वाला होना चाहिए, ठीक है। इसमें इसने क्या है, अरबी भाषा पे ही इसका ज़्यादातर मतलब योगदान था, ठीक है। तो धर्मनिरपेक्ष तो नहीं था। और जैसे कि मैंने आपको बताया कि जो उसकी किताब उल हिंद थी वो उस समय के भारत की सामाजिक और आर्थिक व्यवस्था के बारे में बताती थी, तो बिल्कुल सही है कि उसका ग्रंथ उस समय के जीवंत भारत से प्रभावित था। वह संस्कृत का विद्वान था, मैंने आपको बताया कि ऑलराउंडर टाइप का था। इसके अलावा उसको गणित की भी काफ़ी नॉलेज थी, तो त्रिकोणमिति का भी विशेषज्ञ था। अगला प्रश्न देखिए, किसने एक तरफ संस्कृत मुद्रा लेख के साथ चांदी के सिक्के निर्गत किए? मोहम्मद बिन कासिम, मोहम्मद गजनवी, शेरशाह, अकबर। ऑफकोर्स इसका राइट आंसर क्या होगा, मोहम्मद गजनवी, ठीक है ना। महमूद गजनवी ने ही दोस्तों संस्कृत मुद्रा लेख के संग चांदी के सिक्के निर्गत किए थे। हालांकि जो इसके जो सिक्के थे उसमें दोनों दो अलग-अलग भाषाओं में मुद्रा लेख अंकित थे, ठीक है। एक भाग में क्या था, अरबी भाषा था, ठीक है, और जबकि दूसरी तरफ क्या था आपका, संस्कृत भाषा में लेख था, ठीक है। तो ये भी आप याद रखना कि जो संस्कृत मुद्रा लेख है उसके संग चांदी के सिक्के निर्गत करने वाला जो शासक था वो कौन था, महमूद गजनवी।
अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से मध्य एशिया के किस शासक ने ग्यारह में उत्तर भारत को जीता? काफी अच्छा प्रश्न है। जलालुद्दीन मंगबर्नी, गजनी का महमूद, शहाबुद्दीन मोहम्मद गौरी या फिर चंगेज खान। तो आपको क्या लगता है इसका क्या राइट आंसर होना चाहिए? ग्यारह सौ बयानवे आपको डेट समझ में आए तो कौन होना चाहिए? मोहम्मद गौरी। ठीक है, हमने इस युद्ध के बारे में पहले भी डिस्कस किया था। तराइन का युद्ध है, तराइन का द्वितीय युद्ध। तराइन का द्वितीय युद्ध था जो कि पृथ्वीराज चौहान और मोहम्मद गौरी के मध्य में हुआ था। इस युद्ध में मोहम्मद गौरी विजय हुआ था। हालाँकि इससे पहले तराइन का प्रथम युद्ध हुआ था, वो हुआ था ग्यारह सौ इक्यानवे में, अगेन मोहम्मद गौरी और पृथ्वीराज चौहान के बीच में। ठीक है, पृथ्वीराज चौहान, पृथ्वीराज चौहान का असली नाम है पृथ्वीराज तृतीय। ठीक है, तो पृथ्वीराज चौहान और मोहम्मद गौरी के बीच में तराइन का प्रथम युद्ध हुआ था ग्यारह सौ इक्यानवे में, जिसमें पृथ्वीराज चौहान को विजय मिली थी। लेकिन उसके एक साल बाद मोहम्मद गौरी ने दोबारा आक्रमण किया ग्यारह सौ बयानवे में, जिसको तराइन का द्वितीय युद्ध माना जाता है, और उस युद्ध में मोहम्मद गौरी की विजय हुई थी। तो मध्य एशिया के किस शासक ने ग्यारह सौ बयानवे में उत्तर भारत को जीता? तो वो था मोहम्मद गौरी। नेक्स्ट प्रश्न देखिए, मोहम्मद गौरी का सबसे पहले किसने पराजित किया? मोहम्मद गौरी को सबसे पहले किसने पराजित किया? भीम द्वितीय, पृथ्वीराज चौहान, जयचंद या फिर पृथ्वीराज द्वितीय। काफी अच्छा प्रश्न है। देखिए, आप लोग जानते नहीं होंगे कि मोहम्मद गौरी ने भारत में पहले भी आक्रमण किया था, वो किया था ग्यारह सौ अठहत्तर में। ठीक है, मतलब जो तराइन का प्रथम युद्ध है उससे पहले ग्यारह सौ अठहत्तर में भारत पर आक्रमण किया था। वैसे देखा जाए तो ग्यारह सौ पिचहत्तर में मुल्तान में आक्रमण किया था, लेकिन हम भारत की बात करें तो यहाँ पर ग्यारह सौ अठहत्तर में इन्होंने गुजरात पर आक्रमण किया था। ठीक है, ये तो उस मुल्तान, तो मुल्तान कहाँ पर है फिलहाल तो बात हो रही है, ये किसमें है? पाकिस्तान में। ठीक है, तो ग्यारह सौ अठहत्तर में जब इन्होंने गुजरात में आक्रमण किया तो वहाँ पर जो राजा थे वो थे भीम द्वितीय। ठीक है, या फिर इसकी जगह पे नाम हो सकता है मूलराज द्वितीय। ठीक है, मूलराज द्वितीय भी हो सकता है, भीम द्वितीय भी हो सकता है। तो इन्होंने अपनी माता के नेतृत्व में इस मोहम्मद गौरी को पराजित कर दिया था आबू पर्वत के निकट। ठीक है, आबू पर्वत के निकट में युद्ध हुआ था, मोहम्मद गौरी का मुकाबला किया था और उसको परास्त कर दिया था। तो मोहम्मद गौरी की भारत में पहली पराजय थी। इसके बाद ये किससे पराजित हुआ? पृथ्वीराज चौहान से भी पराजित हुआ था। ठीक है, अगला प्रश्न देखिए दोस्तों, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट और कई बार ये प्रश्न आ चुका है, मोहम्मद गौरी ने जयचंद को किस युद्ध में पराजित किया? बहुत अच्छा प्रश्न है। मोहम्मद गौरी ने जयचंद को किस युद्ध में पराजित किया? तराइन का युद्ध तो नहीं हो सकता, कन्नौज का युद्ध भी नहीं है, इसका राइट आंसर है चंदावर का युद्ध। हमेशा पूछा जाता है प्रश्न कि चंदावर का युद्ध किसके बीच में हुआ था। चंदावर कहाँ पर है दोस्तों? ये फिरोजाबाद में है। ठीक है, फिरोजाबाद में अवस्थित है ये, यमुना नदी के तट में। ठीक है, तो अगर हम बात करें चंदावर के युद्ध की तो ग्यारह सौ चौरानवे में चंदावर का युद्ध हुआ था। ये हुआ था राजा जयचंद। जयचंद कौन थे? ये थे कन्नौज के गहड़वाल राजा।
ठीक है, मैंने आपको ये सारे वंश के बारे में बताया था। तो गहड़वाल वंश है, वहाँ पर कन्नौज के राजा थे गहड़वाल राजा जयचंद, इन्होंने पराजित किया था, मतलब इसको गहड़वाल राजा जयचंद को पराजित किया था मोहम्मद गौरी ने। कई बार ये प्रश्न पूछा जा चुका है, ग्यारह सौ चौरानवे में चंदावर का युद्ध, ठीक है, तो ये आप याद करेंगे। नेक्स्ट प्रश्न देखिए, वह युद्ध जिसमें भारत में मुस्लिम शक्ति की स्थापना हुई, कौन सा युद्ध रहा होगा जिसमें भारत में मुस्लिम शक्ति की स्थापना हुई? तो वो कौन सा था दोस्तों? तराइन का द्वितीय युद्ध। तराइन का द्वितीय युद्ध किसके बीच में हुआ था? वो हुआ था पृथ्वीराज चौहान और मोहम्मद गौरी के बीच में, ठीक है। तो मोहम्मद गौरी ने उसे जीत लिया था, ठीक है। जब गौरी की विजय स्टार्ट हो गई थी ना, उसके बाद भारत में अक्ता प्रथा स्टार्ट हो गई थी, ठीक है। तो उस समय पर ग्यारह सौ इक्यानवे में, ग्यारह सौ इक्यानवे की जब हम बात करते हैं तो ग्यारह सौ इक्यानवे में कुतुबुद्दीन ऐबक, कुतुबुद्दीन ऐबक को मोहम्मद गौरी ने अपने साथ मिला लिया था, ठीक है। और जब ग्यारह सौ बयानवे में तराइन का द्वितीय युद्ध हुआ था तो उस समय कुतुबुद्दीन ऐबक ने बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी, जिससे कि मोहम्मद गौरी की विजय हुई थी पृथ्वीराज चौहान के टाइम पे, ठीक है। तो इससे क्या हुआ, मोहम्मद गौरी हो गया बहुत खुश उसके कार्यों से। तो उसने क्या किया, ग्यारह सौ बयानवे से लेके बारह सौ छह तक उत्तर भारत के जो भी क्षेत्र जो जीते थे मोहम्मद गौरी ने, तो वहाँ पर उसको अपने एक प्रतिनिधि के रूप में भेज दिया ताकि वो भारत का प्रशासन संभाल सके, मतलब उन क्षेत्रों का प्रशासन संभाल सके, ठीक है। तो एक तरह से वहाँ से क्या हुआ, गुलाम वंश की स्थापना आप मान सकते हैं, ठीक है। तो ग्यारह सौ बयानवे से लेके बारह सौ छह तक, क्योंकि अभी हम इसके बाद आएगा दिल्ली सल्तनत काल, वहाँ पर आपकी गुलाम वंश की स्थापना होगी। तो ये एक तरीके से बारह सौ छह तक गौरी के प्रतिनिधि के रूप में कुतुबुद्दीन ऐबक ने वहाँ पर कार्य किया। यानी कि उत्तरी भारत में जितने भी जो जो जगह थी जो कि मोहम्मद गौरी के द्वारा जीती गई थी, उस प्रशासन को इसके द्वारा संभाला गया था, ठीक है। तो एक तरह से इसने वहाँ पर तुर्की शक्ति का विस्तार किया था। तुर्की शक्ति, जैसे ये प्रश्न भी पूछा जाता है कि मोहम्मद गौरी क्या था, तो ये तुर्क था, ठीक है, तुर्की था वो। अगला प्रश्न देखिए, निम्न नामों को कालक्रम के अनुसार आपने व्यवस्थित करना है। काफ़ी सिंपल है, आप इसको बहुत इजीली व्यवस्थित भी कर सकते हैं, ठीक है। अब आप देखिए, सबसे पहले अभी जैसे हम पढ़ रहे हैं महमूद गजनवी के बारे में। महमूद गजनवी के बारे में हमने बोला कि भाई जो महमूद गजनवी है उसने 1000 से लेकर 1026 के बीच में भारत में 17 बार आक्रमण किया, ठीक है। तो इसका तो आप मान लीजिए 1000 से 1026 के अराउंड पे मान लीजिए, ठीक है। इसके बाद बात करते हैं मोहम्मद गौरी की। मोहम्मद गौरी का हम देख रहे हैं कि भाई ग्यारह सौ इक्यानवे बयानवे में वो तराइन का युद्ध लड़ रहा है, ठीक है। तो पहला तो नंबर इसी का होना चाहिए, बी का, ठीक है। अगला होना चाहिए सी का, ठीक है। इसके बाद बात करते हैं चंगेज खान की, तो चंगेज खान 1221 के टाइम पर है, ठीक है, 1200 के आसपास दिखता है, ठीक है। तो इसका आ जाएगा चंगेज खान ए। जबकि हम बात करते हैं तैमूर की, तो तैमूर कौन था? ये मंगोल से रिलेटेड था, मंगोल सेना नायक था। इसने तेरह सौ अट्ठानवे में, तेरह सौ अट्ठानवे में भारत में आक्रमण किया था, तो ये 1300 में आ जाता है, मतलब 1400 में ही चला गया, ठीक। तो इस तरह से देखा जाए तो डी वाला जो यहाँ पर आना, तो ऐसे हो जाएगा कालक्रम। सबसे पहले कौन आएगा? मोहम्मद गजनबी, ठीक है, उसके बाद कौन आएगा? मोहम्मद गौरी, और फिर आएगा चंगेज खान, और फिर तैमूर। इस तरह से आप इसको आसानी से सुमेलित कर सकते हैं, मतलब कालक्रम में इसको यानी क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में आप इसको अरेंज कर सकते हैं, ठीक है। अब मैंने कोई ऑप्शन नहीं लिखे हैं, लेकिन आप इसको समझ जाएंगे बहुत ईजिली। एक और महत्वपूर्ण प्रश्न, किस मुस्लिम शासक के सिक्कों पर देवी लक्ष्मी की आकृति बनी हुई है? उत्तराखंड पीसीएस में ये प्रश्न आ चुका है। तो किस मुस्लिम शासक के सिक्कों पर देवी लक्ष्मी की आकृति बनी है? वो है मोहम्मद गौरी, ठीक है। मोहम्मद गौरी के बारे में हम पढ़ चुके हैं, तुर्क से आया था और इसके सिक्कों पर देवी लक्ष्मी की आकृति बनी हुई है। दूसरी तरफ कलमा खुदा हुआ है, कलमा अरबी भाषा में खुदा हुआ है, ठीक है। तो ये काफ़ी एक अच्छा प्रश्न है और कई बार ये रिपीट हो चुका है, उत्तराखंड पीसीएस में भी आ चुका है। अगला प्रश्न देखिए, भारत में मोहम्मद गौरी ने किसको प्रथम अक्ता प्रदान किया था? भाई जैसे मैंने आपको बताया था, जब गौरी विजय होने लगा तो शीघ्र ही उसने क्या कर दिया था, उत्तर भारत में अक्ता प्रथा को स्थापित कर दिया था, ठीक है। तो भारत में मोहम्मद गौरी ने किसको प्रथम अक्ता प्रदान किया, किसको प्रशासन की बागडोर संभाली, किसने मोहम्मद गौरी के द्वारा विजित क्षेत्रों की आ, के प्रशासन की बागडोर संभाली, कौन था वो? वो था कुतुबुद्दीन ऐबक। तो बी वाला ऑप्शन इसका करेक्ट है। देखिए लेकिन कितने बार ये प्रश्न आ चुके हैं। अगला प्रश्न देखिए, बड़ा अच्छा और बड़ा इंपॉर्टेंट, मोहम्मद गौरी के किस दास ने बंगाल एवं बिहार पर विजय प्राप्त की? मोहम्मद गौरी का कौन सा दास था जिसने बंगाल और बिहार पर विजय प्राप्त की? कुतुबुद्दीन ऐबक, इल्तुतमिश, बख्तियार खिलजी या फिर यल्दौस? तो इसका राइट आंसर है बख्तियार खिलजी। देखिए बख्तियार खिलजी या मोहम्मद बिन बख्तियार खिलजी भी कह सकते हैं दोस्तों। इन्होंने बारह सौ दो, 1202 के टाइम पे बिहार में विजय की थी, ठीक है। इसके अलावा इसने नालंदा एवं विक्रमशिला, ठीक है, नालंदा और विक्रमशिला विहार को इसने तहस नहस कर दिया था, ठीक है। और जो राजधानी थी उदंतपुरी, उस पर इसने कब्जा कर लिया था, ठीक है। जब इसने बंगाल में आक्रमण किया 1204 में, तो उस समय पर वहां का शासक हुआ करता था लक्ष्मण सेन, ठीक है। तो लक्ष्मण सेन तो बिना युद्ध के ही वहां से भाग गया, ठीक है। तो उस समय पर बख्तियार खिलजी ये मोहम्मद गौरी का ऐसा दास था जिसने बंगाल और बिहार दोनों जगह पे विजय प्राप्त की। बिहार में कब की इसने विजय प्राप्त? 1202 में, जबकि बंगाल में 1204 में, ठीक है। 1202 में जब इसने बिहार में आक्रमण किया तो वहां पर इसने नालंदा और विक्रमशिला दोनों को इसने क्या कर दिया, तहस नहस कर दिया था, ठीक है। तो ये प्रश्न भी पूछा जाता है कि वो कौन मुस्लिम शासक था जिसने नालंदा विहार का विध्वंस किया या विक्रमशिला का विध्वंस किया, तो ऐसे प्रश्न भी आ सकते हैं।
अगला प्रश्न देखिए, बिहार का प्रथम मुस्लिम विजेता कौन था? तो अभी हमने बताया कौन है इसका राइट आंसर, बख्तियार खिलजी। बख्तियार खिलजी ने ही बिहार को पहली बार जीता था। अगला प्रश्न देखिए, नालंदा विहार का विध्वंस किसने किया? तो वही प्रश्न आ गया है लेकिन अलग-अलग स्टाइल में। तो इसका राइट आंसर क्या है? बख्तियार खिलजी। ठीक है, तो बख्तियार खिलजी कौन था? मोहम्मद गौरी का दास था। ठीक है, 1202 में बिहार में इसने जीता और 1204 में इसने बंगाल को। ठीक है, तो ये थे दोस्तों 25 इंपॉर्टेंट टॉप एमसीक्यू। और हमारी कोशिश ये रहती है कि बस एग्जाम ओरिएंटेड आपको बताई जाए चीज़ें, इधर उधर आलतू फालतू की चीज़ें हम ना बताते हैं, ना ही हमारी फितरत में आता है। हमारी कोशिश यही रहती है कि आपको बेस्ट से बेस्ट और वैल्यूबल कंटेंट प्रोवाइड करवाया जाए। काम अगर पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें हमारे चैनल को। इससे हमें भी मोटिवेशन मिलती है कि आगे आपके लिए इससे भी बेस्ट और वैल्यूबल कंटेंट आपके लिए लेकर आएँ। मिलते हैं अगली वीडियो में। Good bye.